हेलो एब्रीवनद ने रृठ सतम्सॉड वेलकम टू टू डीडू लेक्चर कर अजकी वुद्यों लेक्चर में हम देखेंगे कि प्लैुटि そि क्या क्या लिमिदेशन्स हैं और उन्के प्रॉब्लमस क्या क्या है निजकर प्लै। और आप स्क्रीन पर देखते जाएंगे तो आपको हर एक points का detailing आपको पता चलते जाएगा तो हम एक points को हम देखते चलते हैं कि भविश्य की जो पहला जो point है वो क्या आता है वो है भविश्य की अनिशिता उन्हीं future में जो unexpected situations और problems आने वाले हैं इसको हमके क्या करना होता है overcome होकरना होता है तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं हमें लगातार changes करनी होते हैं अपने plannings में बार-बार क्योंकि जो problems जो है वो unexpected way में हमारे पास आ रहा है हम कितना भी estimating कर लें लेकिन हमारे पास जो प्रॉब्लम्स आएंगे वो क्या होती unexpected way में आती है और uncontrolled way में आती है जिसे हम present में हम future में आने वाली problems को सही तरीके से expect या predict नहीं कर सकते ठीक है तो यह जो है इसका planning जो है हम पहले से सही तरीके से कर ही नहीं सकते तो यह सबसे बड़ी disadvantages से लिमिटेशन से आपके planning की इसके बाद जो planning जो है वो क्या होती है काफी costly होती है जो planning करने के लिए जो ख़र्च जो होता है काफी ज़्यादा होता है इसमें समय भी लगता है महनद भी लगती है और इसमें जो खर्चा जो होता है वो काफी ज़्यादा होता है और इसमें अलग से जो है वस्तु और सेवाओं की लागत भी वृद्धी भी होती है जिससे क्या होता है कौश्ट इसका बढ़ता चला जाता है दिसमें जो है टाइट्ब पॉंट जो है लोट प्रव मनें लेगिंग का जो और है लेगिंग जो फैक्टर एक किसी ब्ल्रीप्रिंट में कमेया रहा di जाती है जिसकी वजाइसे हमने इस टाइब के लिमूटेशंज को देखना पड़ता है। उसके बाद, जो नेक्स्ट पॉट्ट है वह है बड़े परिवर्थनों की समस्या। क्या होता है कि हम future में आने वाली problems को क्या करते है, study करते हुए हम क्या करते हैं प्रिजेन में planning करते हैं लेकिन कई बार ऐसे होते हैं कि unexpected situation generate हो जाते हैं जैसे कि अभी कोरोना का समय चलता है COVID-19 से अभी पुरा business जो है in countries, different different countries जो है वो क्या रहे हैं प्रभावित हुए हैं इसी प्रकार से earth quake हो गया, आपका सूखा हो गया, भारी बारिश हो गई, बाड़ हो गया, floods हो गया तो ये सब चीजें जो है unexpected हैं इस पे तो किसी का जोर चलता नहीं है और लेकिन इस प्रकार के जो problems जो आती हैं तो इसके वज़ासे ये तो unexpected है और इसके वज़ासे जो कितन इसनी भी planning कर लें तो आपकी planning जो है यहाँ पर जो है fail होती हुई नजर आती है, उसके बाद जो next है, वेक्तिगत रुचीव की समापती, मने individual जो interest है वो क्या होता है, खातम होते जाता है, कई बार हमारा क्या होता है हम plan करते हैं लेकिन planning हमारा fail हो जाता है या properly execute नहीं होता या उसका proper result हमें नहीं मिलता, तो उससे क्या होता है, हम एक individual interest जो होता है, पर्टिकुलर participant का वो क्या होता है, देरे देरे करके खातम होता चला जाता है, तो जैसे कि इसमें दिया हुआ नियूजन के अंतर के सभी कारकरमों का पूर्व में ही निर्धारन कर जिया जाता है, इससे संस्रा के करमचारियों की व्यक्ति के टूची वह पहल शक्ति की भावना समाप्त हो जाती है, और वह मशिनों की भाती पूर्व निशित का अरकम के अनुसार कारे करने के लिए बात दे हो जाता है, मने हम यहाँ पर क्या करते हैं, पहले से decide कर दिए हैं, target achieve करना तो इसके लिए क्या होता है, employees जो है, एक machine के तरह कारे करते हैं, उनकी creativity और innovative ability जो है, हमें देखने जाला देखने को नहीं मिलती है, इसके बाद, fifth, sixth point जो है, वो है, nearest कारे, बने, planning बनाने का कारे, जो है, मुखेता, विचार करना, तथा, खाना पूर्ती का माना जाता है, जब की management कारे जो है, वो क्या होता है, काफी active है, और इसे करना, जो management का जो work है, उसे हर कोई करना पसंद करते हैं, तो नियूजन, जो planning के लिए एक, planning करना जो है, वो क्या है, एक non-interesting field है, उसके बाद, जो next point जो है, वो अधिक परिवर्तनों में, नियूजन की सफलता, या फिर सफलता, माने planning की planning fail होना है, तो जिन business में परिवर्तनों के सफलता पूरवक नहीं अपनाया जा सकता, उन business में planning पर भारी पैसे खर्च करना, और समय के अनुसार निर्दे लेना ही अधिक उप्यूक्त समझा जाता है, अगर आप planning करके चल रहें किसी business में, और आप planning जो है, वो काफी खर्चीला है, काफी जादा पैसे खर्च करने वाला है, तो इस सच बेटर है कि आप current situation को देखते हुए है, planning करें और इस planning को execute करें, ताकि आप target achieve कर सकें, and 8th point जो है, निर्दे में देरी, प्लानिंग के समय लागत है, समय लगता है, जबकि आपात इस्त किस्टी कोन से planning, non-behavior, बन जाता है, मनें, आप कितनी भी planning कर दो, लेकिन अगर situation, अगर unexpected आगे, तो उस case में क्या होता है, unexpected आने के वज़े से क्या होता है, आपको प्लानिंग का जो फेल होता है, इससे क्या होता है, आपको निर्दे में, क्योंकि आप पहले से mindset कर चुके हो, कि आपको ये कारे करना है, लेकिन अगर planning फेल हो गया, तो आपको क्या करना होता है, निया procedure या निया कारे आपको करना ह होता है तो जिससे क्या होता है आपको जो करने की जो इंटरेस्ट रहता है वो धिरी-धिरी करके खतम होता चला जाता है और आपने जो समय जो दिया है प्लानिंग करने के लिए वो भी आपका वेश्ट होता चला जाता है तो यह सब चीजें हैं जिनकी वज़से क्या होता है आपकी planning जो है बहुत हद तक आपको limitation कर देती है और जिसमें सबसे important चीज़ है वो क्या है आपकी creativity और आपकी innovative thinking को क्या करती है वो sum up कर देती है और दूसरा जो important point है इसमें वो ये है कि due to unexpected natural disaster आपकी planning जो है fail होती है ठीक है तो ये जो दो-तिन factors है जो आपके planning को limitation provide करती है तो आज की video lecture में इतनी next video lecture में हम next topic cover कर देए